हेलो बच्चों, मैं प्रिया राठौर आपका स्वागत करती हूँ आज की मस्त वाली क्लास में। और आज हम गोते लगाने वाले हैं समुद्र के अंदर, क्योंकि हम पढ़ने वाले हैं एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक। तो शुरू करते हैं आज का जो क्लास ट्वेल्थ का हम लेक्चर करने वाले हैं, वो करने वाले हैं लेक्चर नंबर सिक्स। ठीक है, क्या करने वाले हैं लेक्चर नंबर सिक्स में? चैप्टर फ्लो आपको पता ही है। लेक्चर फ्लो में आम आज हम मत्स्यिकी यानी कि फिशरीज के बारे में पढ़ने वाले हैं। उसके बाद भारत में मत्स्यिकी की बात करेंगे यानी कि फिशरीज की बात करेंगे। उसके बाद जल कृषि क्या होती है, ये थोड़ा सा एक परिभाषा पूछ ली जाती है कभी, तो आप याद करने के लिए आपको बता देंगे। और नील क्रांति, जिसको आप नीली क्रांति भी कहते हैं, Blue Revolution, उसके बारे में भी थोड़ा सा पढ़ेंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं मत्स्यिकी यानी कि फिशरीज के बारे में। नाम ही बता रहा होगा, मेरी नाम ही मेरी परिभाषा है, वो वाला डायलॉग आपको याद आ रहा हो। तो भाई फिशरीज यानी कि क्या करना है भाई, मुर्गा पाल लिया हमने, अब जानवरों को तो थोड़ा मछलियां भी देख लेते हैं, तो अब मछली पालना शुरू कर दी, मधुमक्खी पाल ली। ठीक है, तो मछलियों का भी नंबर आना है। इसमें हम क्या करते हैं, मछलियों को विभिन्न प्रकार की जाति प्रजातियों की मछलियां, अब मछलियां ही नहीं सिर्फ क्रैब जैसे कि केकड़े, झींगा मछली है ना, और जितने भी समुद्र के अंदर जो भी चीजें हैं, ऑयस्टर, जिसमें मैंने आपको एक वीडियो डाला था कि असली मोती कैसे बनता है, यानी कि ऑयस्टर के बारे में। ठीक है, तो ऑयस्टर पालना, ये सब फिशरीज के अंदर आता है। ठीक है, फिशरीज पहले स्टार्टिंग में सिर्फ मछलियां पाली जाती थी, लेकिन आजकल मछलियों के साथ ये एक्स्ट्रा चीजें, जनरली हम लोग इंडियन लोग तो फिश फिश ही खाते हैं, प्रॉन्स ही खाते हैं, लेकिन फॉरेनर तो ऑयस्टर है ना, क्रैब, ऐसी लॉबस्टर, ऐसी चीज़ें भी खाते हैं। तो वहाँ पे, और इंडिया में भी अब कल्चर धीरे धीरे आ रहा है। जो आप गोवा साइड जाओगे है ना, गोवन फूड जो होता है उसमें जो लॉबस्टर वगैरह है, केकड़े वगैरह है, इनको बहुत खाना जो है वो खाया जाता है। तो वही बात हमें करनी है। फिशरीज एक उद्योग है जो मछलियों, शेलफिश, शेलफिश समझ गए बेटा, शेलफिश मतलब जिसके ऊपर एक कवरिंग होती है, वही मैं जो कह रही हूँ ऑयस्टर वगैरह, सीप वगैरह, वो वह किसी भी प्रकार के जलीय जीवों के पकड़ने, प्रसंस्करण करने अथवा बेचने से संबंधित होता है। प्रसंस्करण का मतलब वही हिंदी, मैंने हिंदी के साथ इंग्लिश लिख दिया है क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कभी-कभी हिंदी के वर्ड बहुत ही भयंकर होते हैं, और प्रसंस्करण का मतलब प्रोसेसिंग। आप चाहें तो इसकी जगह लिख सकते हैं प्रक्रिया, पकड़ने के प्र, जीवों के पकड़ने तथा रख रखाव का, ऐसा भी लिख सकते हैं आप, कोई गलत चीज उसमें नहीं है, आप सिंपल वर्ड लिखना चाहते हैं तो ठीक है। चलिए, भारत में मत्स्यिकी यानी कि भारत में ये जो फिशरीज हैं वो कितनी फैली हुई है और क्या हमारा कॉन्सेप्ट है। वर्तमान में फिशरीज व जलीय कृषि, जलीय कृषि क्या होती है भाई? देखो अकेले फिश पालोगे तो फिशरी कह, कह देंगे, लेकिन अगर साथ में क्या करोगे भाई, दूसरी चीजें भी पालोगे, जैसे मैंने कहा ऑयस्टर पाल रहे हो, केकड़ा पाल रहे हो, और भी समुद्र में मिलने वाली पौधे भी साथ में पाल रहे हो, तो फिर हम उसको क्या दे, क्या देंगे, एक्वेटिक। जल में मिलने वाली कोई भी चीज आप कर रहे हो तो उसको फिर हम उसे Aquaculture या जलीय कल्चर कह देंगे। ये डिफरेंस आगे मैं आपको बता भी दूंगी, ठीक है। का राष्ट्रीय जीडीपी, अब ये राष्ट्रीय जीडीपी क्या है, ये सोशल का जो है वो टॉपिक है, तो वहां आपने पढ़ा होगा कि हमारी एक जीडीपी होती है जिसमें हम पूरे सेशन का यानी कि जो भी हमारा ईयर होता है फाइनेंशियल ईयर, उसमें पता लगाते हैं कि कौन सा उद्योग कितना बड़ा हुआ है, कितना परसेंटेज उसने प्रॉफिट दिया है, कितने परसेंटेज लॉस दिया है, ये सारी कहानियां पढ़ते हैं, ठीक है। हम सोशल में नहीं जाएंगे। तो मैं 1.07% का योगदान है, ज़्यादा नहीं, आपको लग रहा होगा 1 पॉइंट तो बहुत ही छोटा होता है, ठीक है, लेकिन क्योंकि हमारे इंडिया में ज़्यादातर वेजिटेरियन लोग हैं, साउथ साइड में ज़रूर जो है नॉनवेज या फिश का इतना चलन है, हमारे यहाँ पे इतना है नहीं। योगदान है कृषि में इस क्षेत्र का हिस्सा 5.30% है, यानी कि 5.30% है कृषि के अंदर, क्योंकि हम एक तरह से इसको कृषि में जलीय कृषि भी तो ले रहे हैं, ठीक है। ये जस्ट एक आंकड़े हैं जो एनसीईआरटी में दिए हैं, कभी कोई क्वेश्चन आया नहीं है, लेकिन फिर भी बस आपके नॉलेज के लिए। समुद्री फिशरीज खाद्य सुरक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। भाई क्या मिलता है, खाना मिलता है इससे। भारतीय अर्थव्यवस्था में मत्स्यिकी यानी कि फिशरीज का महत्वपूर्ण स्थान है, ठीक है, है ही सही। भाई आपको लग रहा होगा कि 5.30% तो बहुत कम होता है, लेकिन उसकी वैल्यू मनी में बहुत ज़्यादा है, है ना, क्योंकि हम अरबों खरबों रुपए के उस पे बात कर रहे हैं कि 5.3%, ठीक है। भारत में एक बड़ी जनसंख्या मछली उत्पाद व अन्य जलीय जंतुओं जैसे झींगा, जो मैंने कहा प्रॉन, केकड़ा, क्रैब जिसको कहते हैं, लॉबस्टर, खाद्य ऑयस्टर। खाद्य ऑयस्टर का मतलब वही सीप वाले, है ना, ऑयस्टर भी खाए जाते हैं, है ना, वो जो सीप के अंदर होते हैं, आपने देखा हो किसी मूवी में उसका वो शेल निकाल के ऐसे खाते हैं प्लेट में सजा सजा के। और जब मैंने मोती वाला वीडियो डाला था तब भी मैंने आपसे बताया था कि इसको खाया भी जाता है, इसके अंदर जो एनिमल रहता है उसको, ठीक है, सॉफ्ट से जो होते हैं। तो ये जो है खाद्य ऑयस्टर कहलाते हैं, क्योंकि सारे ऑयस्टर खाने लायक नहीं होते, है ना, समुद्र में हर कुछ खाने लायक नहीं होता, कुछ पॉइजनस भी होता है। केकड़े भी सारे नहीं खाए जाते, मछलियां भी सारी नहीं खाई जाती, खाने लायक होती है उसी को खाया जाता है, ठीक है, पर खाने के लिए निर्भर रहती है, ठीक है। साउथ साइड जाओगे तो आपको कभी कोई रहता हो या कहीं गया हो तो वो हमारी तरह रोटी सब्जी ज़्यादा नहीं खाते, उनको भाई नॉन वेज चाहिए, उसमें भी फिश जो है उनका फेवरेट फूड है, और समुद्री जो झींगा है, लॉबस्टर है, ये वो लोग ज़्यादा खाते हैं, चावल और वो नॉनवेज, ये वाला नॉनवेज है ना, चिकन विकन की भी बात नहीं कर रहे हैं, फिश वाला, क्योंकि भाई वहाँ कोस्टल एरिया बहुत ज़्यादा है, समुद्री इलाका है, तो खाने के लिए अनाज इतना महंगा होता है वहाँ पे। और अगर आप फॉरेन की बात करें तो वहाँ पे भी है ना, वहाँ पे अनाज महंगा है comparative to this kind of food, कि ये ऐसा फूड वहाँ पे आपको सस्ता पड़ेगा, ठीक है। सन 2011-12 के दौरान मछली व मछली उत्पादों की निर्यातित मात्रा आठ लाख बासठ हजार थी, ठीक है, टन थी, जो लगभग दो बिलियन अमेरिकी डॉलर के मूल्य का था, ठीक है। इतनी जो थी निर्यात, निर्यात समझ रहे हैं आप, खुद तो खा ही रहे हैं, हम भेज भी रहे हैं। आयात और निर्यात समझते हैं, आयात मतलब किसी से लेके आना, निर्यात मतलब देना। तो हमने इतना टन जो है वो भेज दिया बाहर फॉरेन में, वहां की डिमांड को पूरा करने के लिए, जो लगभग तीन बिलियन अमेरिकन डॉलर के बराबर है। ये भी एनसीईआरटी में दिया हुआ है। भारत की प्रमुख स्वच्छ जलीय मछलियां क्या-क्या हैं, जरा ये देख लो। स्वच्छ जलीय तो समझ गए ना, जो फ्रेश वाटर में रहती है। फ्रेश का मतलब साफ नहीं, फ्रेश का मतलब मीठा पानी, जो नदियों में, तालाबों में, इस जगह पे रहती है, ठीक है। और दूसरा होता है लवणीय जल, जिसको हम खारा पानी कहते हैं, ठीक है, वो समुद्र वाला मरीन वाटर। तो कटला, रोहू जिसको लोबियो रोहिता भी कहते हैं भाई, साइंटिफिक नेम इनका, कालबासु, त्रिगाल, ये सब जो है वो क्या है, इंडियन फ्रेश वाटर मछलियां हैं। अभी फोटो बताऊंगी आपको, चिंता मत करो। Common carp, silver carp, grass carp आदि विदेशी स्वच्छ जलीय मछलियां हैं, ठीक है। ये कहाँ से आई है, विदेश से, लेकिन हम इनको पालते हैं। विदेशी स्वच्छ जलीय मछलियां हैं जिनको अपने देश में पाला जाता है। है तो फॉरेन स्पीशीज, लेकिन वही हमारे लोगों को पसंद है खाने के लिए, अच्छी बिकती है, तो हम यहाँ पे लाके उनको पालते हैं। चलो, ये है प्रॉन, अगर किसी ने देखा नहीं, वैसे तो देखा होना चाहिए क्योंकि आप इलेवेंथ पढ़ के आए हैं, आपने पूरा एनिमल किंगडम चार्ट न मारा होगा, है ना, और उतनी ही जल्दी आप भूल भी गए होंगे, <laughs> ठीक है। तो इसीलिए मैं मुझे फोटो बताना पड़ रहा है कि ये प्रॉन है जिसको हम झींगा मछली, मछली कहते हैं। ये है आपकी लेबियो रोहिता, ठीक है, जिसको रोहू कहते हैं। और ड्रॉ किए होंगे आपने डायग्राम प्रैक्टिकल में भी। ये कॉमन कार्प है मछली, और ये है आपका लॉबस्टर। और केकड़ा तो मुझे लगता है आप सभी ने देखा होगा, है ना। ये लॉबस्टर है, केकड़े जैसा ही होता है लेकिन थोड़ा सा अलग है। इसका इधर वाला पोर्शन तो झींगा मछली जैसा दिखता है, इधर वाला पोर्शन केकड़े जैसा, मिक्सचर है ये। इसको कोमा शेप एनिमल भी कहते हैं, अगर किसी को याद आ रहा हो पुराना तो, ठीक है। और बीएससी करोगे तब तब इसको काटना भी है आपको, चीर फाड़ करनी है इसकी। हमने काटा हुआ है इसका, इसका ब्रेन निकाला हुआ है, इसकी वर्टिब्रल कॉलम, नर्व सिस्टम निकाले हुए हैं, बहुत कुछ निकाला हुआ है। इसकी ग्रीन ग्लैंड निकाली हुई है, इसमें ग्रीन ग्लैंड होती है, इलेवेंथ में पढ़ा होगा आपने, ठीक है। चलो, मछलियों में स्कॉलियोडॉन मिलेगी आपको चीर फाड़ने के लिए, ठीक। चलो बात करते हैं प्रमुख समुद्री खारे पानी की मछलियां कौन कौन सी है, उनको भी देख लेते हैं। Hilsa, sardine, Bombay duck, mackerel, pomfret, ये काफी नाम आपको सुने सुने लग रहे होंगे अगर आप मछलियों के शौकीन हैं या कहीं सुना है तो। टूना, बेतकी, ठीक है, ये जो है समुद्री खारे पानी की मछलियां हैं। अब बात कर लेते हैं जल कृषि की। क्या है जल कृषि? देखो छोटे से टॉपिक है, मैं पहले ही बात कर चुकी हूँ। मधुमक्खी पालन है, छोटा सा है। उसके पहले हमने आ, क्या बनाया, मुर्गा बनाया नहीं मतलब पाला, वो भी जो है छोटा सा टॉपिक है। और जल कृषि, ये सब ये सब छोटे छोटे टॉपिक है, इसीलिए मैं बोल रही थी कि चैप्टर बहुत इजी है। इनमें छोटे छोटे ही क्वेश्चंस आते हैं इसी प्रकार के। पालन में क्या क्या आपको सावधानियां बरतनी है, स्पीशीज के दो नाम पूछ लिए, पालन में आप क्या क्या महत्वपूर्ण चीजें या तथ्य हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले जल कृषि, इसको पूछा जा सकता है परि, परिभाषा के रूप में। पानी के अंदर की जाने वाली कृषि Aquaculture कहलाती है या जल कृषि कहलाती है। Aquaculture जिसे एक्वा फार्मिंग भी कहा जाता है, जलीय जीवों जैसे मछलियां, क्रस्टेशियन जिसमें झींगा, केकड़ा और लॉबस्टर आते हैं, मोलस्का, ठीक है, मोलस्का से आप वाकिफ हैं, भूले तो नहीं है, के साथ साथ जलीय पौधों की भी संवर्धन या कृषि की जाती है। मोलस्का मतलब मोलस्का के प्राणी, स्क्विड है, है ना, पाइला है, याद आ रहे हैं कुछ मोलस्का के मेंबर्स, वो जो है वो क्या है, इनमें पाले जाते हैं। तो इसमें सिर्फ मछलियां नहीं पाल रहे हम, है ना, खाली मछली पालोगे तो फिशरीज हो जाएगी। मछलियां और जैसे झींगा के, झींगा भी मछली के अंदर ही एक तरह से कभी कभी लोग गिन लेते हैं, हालांकि दोनों अलग अलग हैं, दोनों अलग अलग हैं। बताओ क्या फर्क है दोनों में, Bio के विद्यार्थियों बता सकते हो भाई? ये तो पिसीज वर्ग में आती है, पिसीज वर्ग में, मत्स्य वर्ग में आती है, और ये तो क्रस्टेशियन है, झींगा मछली, झींगा मछली क्रस्टेशियन है। किस में आता है जरा बताओ मुझे, क्रस्टेशियन किस किस फाइलम के अंतर्गत आता है बताओ? क्रस्टेशिया तो वर्ग है, फाइलम क्या है इसका? जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिखा हो, इलेवेंथ की जांच हो जाए आज। चलो आ जाओ, नहीं मैं नहीं तो दूसरे जांच कर लेंगे, ठीक है। जलीय पौधों का प्रयोग पशुओं के फीड या औद्योगिक उत्पाद प्राप्त करने में किया जाता है। फिर क्या जलीय कृषि में जानवर तो पाल ही रहे, अब उनको खाने पीने के लिए पौधे वौधे भी उगा देते हैं अंदर, ताकि उनको एक तो भाई उनको लगे कि हम एनवायरनमेंट हमारा सही है, हम हमारी नेचुरल जगह पे रह रहे हैं। प्लस पौधे, जैसे बहुत सारे पौधे भी खाए जाते हैं, बहुत सारी घास जो है वो खाई जाती है, शैवाल जो है वो खाए जाते हैं, है ना, सॉर्गम, क्लोरेडा, ये सब तो खाए जाने वाले शैवाल हैं, ये भी सब इलेवेंथ में पढ़ के आए हो क्या खाया जाता है क्या नहीं, जेलेडियम, ये सब खाने वाले शैवाल हैं। तो साथ में हम पौधे भी क्या करते हैं, बोते हैं उसके अंदर, ठीक है। पौधों का प्रयोग पशुओं की फीड में, पशुओं की फीड में तो कर रहे हैं, मतलब कि वही जो हम पाल रहे हैं अंदर, उनमें से जो पौधे खाते हैं वो खा लेंगे, बच जाता है तो पशुओं को दे देंगे। औद्योगिक उत्पाद में भी, जैसे कि मैंने अभी कहा, जेलेडियम वेडेलियम, अगार अगार, ये सब बनाने के लिए, ठीक है, किया जाता है। जल कृषि, एक्वा फार्मिंग में स्वच्छ जलीय व समुद्र जल दोनों में ही नियंत्रित परिस्थितियों में जीवों का संवर्धन किया जाता है, ठीक। समुद्री जल में की जाने वाली जलीय कृषि को मैरीकल्चर कहते हैं, ठीक है। अगर समुद्र में कर रहे हैं तो उसको क्या कह देंगे, मैरीकल्चर भी कह सकते हो, क्योंकि वो मैरी, मैरीन से आया है मैरी, ठीक है। समुद्र को क्या बोलते हैं, समुद्र के पानी को मरीन वाटर या मैरीन वाटर कहते हैं। जल कृषि, अब थोड़ा सा अंतर देख लेते हैं। यह एक प्रमुख प्रकार का मत्स्य पालन स्तर है। मत्स्य पालन का अर्थ है मछलियों को व्यावसायिक स्तर पर बड़े-बड़े तालाबों क्षेत्रों में पालन, ठीक है। मत्स्य पालन की परिभाषा मिल गई आपको और आगे भी आ गई थी, लिख सकते हो अपने वर्ड्स में सिंपली, ठीक। जल कृषि व मत्स्य पालन में प्रमुख अंतर यह है, ये देखो ये अंतर जो मैंने अभी बोला वो आ गया है कि जल कृषि में सभी प्रकार के जीवों, जंतु व पादप की कृषि शामिल है, जबकि मत्स्य में केवल मत्स्य पालन से संबंधित है। स्टार लगा लो इसको, पूछा जा सकता है, एनसीईआरटी में एज इट इज लाइन दे रखी है। चलो अब इनके क्या फायदे हैं, यानी कि जल कृषि का क्या महत्व है। उसमें मछलियां भी आ गई और उसमें बाकी A B C D Z भी आ गए, ठीक। पहला, उच्च उत्पादकता प्रति इकाई क्षेत्र में अधिक उत्पादकता तथा अधिक लाभ प्राप्त होना या होता है। क्या होगा भाई, उगेंगे तो हमें उच्च उत्पादकता प्राप्त होगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, है ना, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी तो इनकम होगी, इनकम होगी तो अर्थव्यवस्था डेवलप होगी, ठीक। तो उत्पादकता बढ़ेगी प्रति इकाई क्षेत्र में, मतलब कि एरिया वाइज, क्योंकि हम उत्पादकता एरिया वाइज ही तो गिनते हैं, इतने हेक्टर पे इतना अनाज उगा, इतने हेक्टर पे इतना जो है मछलियों का उत्पादन हुआ, इस तरह से अधिक उत्पादन व अधिक लाभ प्राप्त होता है। दूसरा, खाद्य गुणवत्ता बेहतर, उच्च गुणवत्ता वाली प्रोटीन का सस्ता व सुलभ स्रोत है। आपको पता है मछलियां जो है वो प्रोटीन का बहुत बड़ा स्रोत है, उनकी जो फिश होती है, फिश में प्रोटीन बहुत अच्छी क्वांटिटी में होता है। और फिश की भी अगर आपको पता हो वैरायटी होती है, कुछ ऐसी फिश होती है जिसमें फैट बहुत ज़्यादा होता है, है ना, कुछ ऐसी फिश होती है जिसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन फैट वाली में भी प्रोटीन होता है, लेकिन मैक्सिमम लोग जो है वो प्रोटीनस फिश जो है वो खाना पसंद करते हैं, ठीक है। तो प्रोटीन का बहुत बड़ा स्रोत है। और शैवाल वगैरह मैं आपको स्टार्टिंग में भी बताई, आगे पढ़ेंगे एकल कोशिका प्रोटीन जब हम पढ़ेंगे कि शैवाल भी जो है वो प्रोटीन का बहुत कुछ, शैवाल जो है वो प्रोटीन का बहुत अच्छा स्रोत होता है और सस्ता भी है, है ना। कंटेनर लाते हो प्रोटीन के, कभी कोई बॉडी वॉडी बॉडी शॉडी बना रहा हो प्रोटीन के आजकल जो प्रोडक्ट आते हैं कितने महंगे आते हैं भाई, उससे बेटर है कि आप फिश खाओ, है ना, अंडे खाओ, ठीक है, नॉर्मल नेचुरल प्रोटीन खाओ जो सब्जियों में आ रही है। अतिरिक्त आय का स्रोत, ठीक है, आय मिलती है, जो लोग इसको पाल रहे हैं वो मछलियां बेचेंगे तो उनको आय होगी। रोजगार के अवसर मिलेंगे, भाई एक अकेला तो मछलियों को पाल नहीं सकता, मेंबर लगेंगे, कोई कोई उनकी सफाई कर रहा है, कोई मछलियां पकड़ के ला रहा है, कोई बेचने जा रहा है, इस तरह से कोई ट्रैक्टर चला रहा है, ट्रॉली में भर के ले जा रहा है, तो रोजगार भी मिलता है। अब बात करते हैं नीली क्रांति की या नील क्रांति की। नील क्रांति मतलब Blue Revolution, नाम ही इसका बता रहा होगा भाई, नीली का मतलब समुद्र से लेना देना, यानी पानी से लेना देना, क्योंकि हम जनरली जब पानी बनाते हैं तो वो कैसा बनाते हैं, ब्लू। तो हनी सिंह का गाना याद आ रहा होगा सभी को, आज ब्लू है पानी पानी, ठीक है, आ रहा है कि नहीं आया, ठीक, याद कर लो। फिर अब क्या है, नीली क्रांति जो है वो 1960 में शुरू हुई थी, ठीक। इंडिया की अगर हम बात करते हैं, इंडिया में 1960 में नीली क्रांति जो है वो बहुत चरम सीमा पर थी, क्योंकि उस टाइम मत्स्य यानी कि मछलियों का उत्पादन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हो गया, मतलब पिछले रिकॉर्ड तोड़ दे ऐसा कुछ उत्पादन हुआ, इसीलिए उस साल को या उस इरा को हमने क्या कह दिया, नीली क्रांति यानी कि Blue Revolution कह दिया। उच्च उत्पादकता कृषि क्रियाओं, इसकी परिभाषा देख लें जरा। उच्च उत्पादक कृषि क्रियाओं के रूप में जल कृषि का उल्लेखनीय व तीव्र विकास जिसने देश की प्रगति में योगदान किया, नीली क्रांति कहलाती है। ठीक है, ईयर चाहे तो आप लिखें, बहुत बहुत आपका भला होगा, और नहीं तो कोई बात नहीं। अच्छा, नीली क्रांति के आपको अगर जनक पूछ लिए जाए, इंडियन भारतीय जनक, ठीक है, फॉरेन की बात नहीं कर रहे, तो एक तो है हीरालाल चौधरी, एक डॉक्टर अरुण करके हैं, मेरे को सरनेम याद नहीं आ रहा, अरुण वर्मा या शर्मा, पता नहीं, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ भाई इनके सरनेम में अरुण जी के, तो आप ये थोड़ा सा एक बार चेक कर लें। मैम की जो है शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस हो गया।
इस पे थोड़ा सा मुझे डाउट है, नाम में कोई गड़बड़ नहीं, ऊपर वाले का सरनेम भी कंफर्म है, ईयर भी कंफर्म है, ठीक है। ये थोड़ा सा अरुण, चलो नहीं आएगा तो नहीं आएगा, अभी देखना पड़ेगा क्योंकि बुक में नहीं है, एनसीईआरटी में शायद नहीं दे रखा है इसके बारे में, जस्ट मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि वही कंपटीशन एग्जाम का दर्द आप समझ ही सकते हैं, ठीक है। इसके परिणाम स्वरूप मछली और समुद्री उत्पादों के उत्पाद में वृद्धि हुई। बस आपको इतना ही लिखना है, ज्यादा से ज्यादा वही बड़ा चढ़ा के आप चार पांच लाइन और लिख दोगे कि इसके अंतर्गत मछलियों के उत्पादन में बहुत वृद्धि हुई जिससे देश की अर्थव्यवस्था में सुधार हुआ, ये फला फला फला, ठीक है, ये आप लिख सकते हैं, इतनी हिंदी तो आपको आती है। चलिए, तो नीली क्रांति, इस पे एक क्वेश्चन बन सकता है, एक या दो नंबर का जल कृषि पे बन सकता है, और मत्स्य के क्या क्या हमारे पास महत्व है, इस पे एक क्वेश्चन बन सकता है। थोड़ा सा ईयर और इनको याद करना चाहें तो कर सकते हैं। तो इसी के साथ आज का टॉपिक जो है वो यहीं पे समाप्त होता है और मिलेंगे अगले वीडियो लेक्चर में अगली कहानियों के साथ।